नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है आपका INDIA FRESH STORES के यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करेंगे एक और ऐसी बीमारी की जो कि मॉस्किटोज यानी कि मच्छर ही फैलाते हैं। तो हम बात कर रहे हैं malaria की, और malaria जो है वो बहुत ही जानलेवा बीमारी के तौर पे भी निकल के आती है। तो आइए जानते हैं malaria के बारे में विस्तार से। अच्छा, अगर हम बात करें malaria की तो ये एक ऐसी बीमारी है जो कि मच्छरों द्वारा ही फैलाई जाती है। मच्छरों की एक फीमेल प्रजाति होती है जो कि Anopheles नाम की मच्छर जो होते हैं वो एक इंसान से दूसरे इंसान में इसको फैलाते हैं। जैसे कि अगर कोई भी व्यक्ति है जिन्हें कि malaria हो गया है, वो इन्फेक्टेड है, तो ये अगर मच्छर जो फीमेल Anopheles है वो उनको काटती हैं और उसके बाद में वो दूसरे व्यक्ति को जाके जब काटती हैं तो इस तरीके से जो malaria है वो parasite के द्वारा एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। आइए बात करते हैं कुछ malaria से रिलेटेड फैक्ट्स की। तो अगर हम डब्ल्यू एच ओ का वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका अगर हम डेटा देखें 2020 का, तो उन्होंने ये रिपोर्ट किया था कि टोटल उस वक्त वर्ल्ड में 240 मिलियन केसेस malaria के रिपोर्ट हुए थे और उसमें से six lakh twenty seven thousand जो लोग थे उनकी डेथ हुई थी। तो ये काफ़ी बड़ा इसमें एक फिगर है। और malaria में पूरे वर्ल्ड में कई सारी जगह पे बहुत डेथ होती है, बट जो ज़्यादा प्रेवलेंट ये डिसीज़ है वो है सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज़ में और साउथ एशियन कंट्रीज़ में। तो जो हमारा india है वो भी साउथ एशियन कंट्रीज़ में आता है और हमारे यहाँ पे india में भी malaria जो है उसका रिस्क काफ़ी है और कई सारी डेथ हमारे यहाँ पे भी होती है। तो ये एक लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज़ भी है क्योंकि और ये जो ज़्यादातर टारगेट करती है वो जो यंग चिल्ड्रन है, जैसे कि जो पाँच से पाँच साल से छोटे बच्चे हैं उनमें ज़्यादा ये होता है। कई बार इन्फेंट्स में भी कई सारी डेथ जो है malaria की वजह से होती है। और ये जानकर आपको काफ़ी हैरानी होगी कि जो 2020 का डेटा डब्ल्यू एच ओ ने दिया है उसमें जो africa में डेथ्स हुई थी malaria के कारण, उसमें 80% जो डेथ थी वो ऐसे बच्चे थे जिनकी उम्र पाँच साल से कम थी। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना बुरी तरीके से आप पे जो है जानलेवा साबित होती है। अच्छा, malaria के बारे में एक फैक्ट और भी है कि कई बार हमें लगता है कि मच्छर ने हमें काटा तो तुरंत ही हमें malaria ke symptoms दिख जाएंगे और हम जाके मेडिकल हेल्प ले लेंगे, बट इन जनरल ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि malaria में जब आपको मच्छर काट लेता है उसके 10 से 15 दिन बाद में आपको जो सिम्टम्स है वो देखने को मिलते हैं। और उसके बाद में ही जैसे आपको फीवर आना, चिल्स के साथ फीवर आता है, इसमें बहुत तेज़ ठंड लगती है और उसके बाद में आपको फीवर आता है। तो ये जो सारे लक्षण हैं ये आपको आपको मच्छर के katne के 10 से 15 दिन बाद में भी, और कई बार तो ऐसा देखा है कि महीने भर बाद में भी वो जो लक्षण है वो ज़्यादा आपको दिखाई देते हैं। तो आइए बात करते हैं कि इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं, कैसे पता चलेगा। तो इसमें फीवर होता है और बहुत ही चिल्स, चिल्स मतलब बहुत ही ठंड लगने लगती है इंसान को, वो कांपने लगता है, पसीना कई बार आता है। इसके अलावा सर में दर्द, आपको मसल्स में काफ़ी दर्द होता है, थकान हो जाती है बहुत ज़्यादा, कई बार लोगों को चेस्ट में पेन होने लगता है, ब्रीथ करने में, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है, कफ होने लगता है, या डायरिया, वॉमिटिंग या नौसिया, मतलब आपको कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है, बार बार वॉमिटिंग जैसा लग रहा है, लूज मोशंस है, इस तरीके की चीज़ें भी देखी जाती हैं। अब अगर हम बात करें कि किसी इंसान में यदि malaria है और वो परसिस्ट करता है, मतलब उसमें जो malaria ke symptoms अगर वो वर्स होते जाते हैं दिन ब दिन, अगर वो ख़राब होते जाते हैं, तो उसको एनीमिया भी हो सकता है, मतलब उसमें एक्सेसिव आयरन डेफिशिएंसी हो सकती है, और जॉन्डिस भी, जिसको कि हम हिंदी में पीलिया कहते हैं, वो भी हो सकता है। तो इस वजह से हो सकता है कि उनकी आंखों में पीलापन लगे, आपको नाखून में या स्किन जो है वो पीली पड़ने लगती है। और जॉन्डिस जो है वो हमारे लिवर से रिलेटेड डिसीज़ होती है, तो वो बहुत जल्दी आ, अगर जॉन्डिस को भी समय पर ना ट्रीट किया जाए तो ये भी काफ़ी फैटल हो सकती है। कुछ केसेस में ये देखा गया है, बहुत ही सीवियर केसेस में, कि malaria जो है वो कोमा में भी तब्दील हो जाता है, जिसको कि हम सेरेब्रल malaria कहते हैं। तो malaria जो है अगर समय पे ट्रीट ना किया जाए तो इसके जो प्रभाव है वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। तो इनको बिल्कुल भी हमें लाइटली नहीं लेना है, और जैसे ही अगर आपको किसी में ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो तुरंत उनको मेडिकल हेल्प के लिए आपको लेके जाना है। अब बात करते हैं कुछ ऐसे फैटल कॉम्प्लिकेशंस की जो कि malaria के दौरान हो सकती है। फैटल कॉम्प्लिकेशन का मतलब ये हुआ कि क्या ऐसी जानलेवा आपको परेशानी हो सकती है malaria के दौरान। तो malaria जो क्या करता है वो आपके ब्रेन में जो blood वेसल्स है उनमें स्वेलिंग कर देता है, और उसकी वजह से जो व्यक्ति है उनका कोमा में जाने के जो चांसेस है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो ये मैंने आपको जैसे पिछले वाले स्लाइड में बताया कि सेरेब्रल malaria के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ये लंग्स में जो फ्लूइड है, जो आपके फेफड़ों में पानी भर जाना, इसकी इस ये भी हो सकता है malaria के कारण, और इसकी वजह से ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होने लगती है, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है। इसके अलावा ये अगर बहुत ज़्यादा फैल जाता है या इन्फेक्शन आपका बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो ये ऑर्गन फेलियर में भी तब्दील हो सकता है। मतलब आपका कोई भी जो ऑर्गन है, बहुत ही फंडामेंटल ऑर्गन जैसे कि किडनी हो गया, लिवर हो गया, स्प्लीन हो गया, ये भी ऑर्गन फेलियर में भी ये रिजल्ट हो सकता है इसका। और अगर हम बात करें तो ये एनीमिया को बता, एनीमिया इंसान को हो सकता है। एनीमिया का मतलब ये होता है कि आप में जो रेड blood सेल्स है उनका डिस्ट्रक्शन होना शुरू हो जाता है, खून की कमी होने लग जाती है इंसान में, और लो blood शुगर भी आपको malaria के खाने पर कारक प्रभाव की वजह से भी देखने को मिल सकता है। तो ये सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशंस हैं, और इनमें से यदि आपको कोई भी सिम्टम, जैसे कि बाकी तो सारे इंटरनल है, लेकिन अगर आप लो, अगर आपने blood शुगर देखा है और वो अगर उन, उनका कम हो गया है व्यक्ति का, या फिर आप उनको पीलापन देख रहे हैं, पीली पड़ने लगे हैं, तो ये इस तरीके की स्थिति में आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है और तुरंत उनको डॉक्टर के पास लेके जाना है। तो चलिए बात करते हैं कि यदि किसी को malaria है और माइल्ड या मॉडरेट सिम्टम्स हैं और हॉस्पिटलाइज्ड हैं या फिर हॉस्पिटल से आ चुके हैं या घर पे हैं, तो उनको हम ऐसी क्या डाइट दें कि जिससे वो उस malaria से जल्दी से जल्दी इस इन्फेक्शन से बाहर आ सकें। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि उनको न्यूट्रिशियस फूड देना है, मतलब जो भी ऐसा तला गला ये सब चीज़ें नहीं देनी है, आपको उनको हाई न्यूट्रिशन डाइट देनी है और ये कोशिश करना है कि जो डाइट आपकी कार्बोहाइड्रेट में ज़्यादा हो। कार्बोहाइड्रेट रिच डाइट का मतलब ये होता है कि वो इंस्टेंट एनर्जी आपको देती है। तो जैसे अगर आप चपातीस खाते हैं तो आप प्रेफर करें कि आप उनको चावल दे दें, क्योंकि चावल जो है वो जल्दी पच जाते हैं और इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो आप राइस दे सकते हैं, आलू दे सकते हैं, इस तरीके की चीज़ें आप उनको दें। दूसरा जो है आपको विटामिन रिच डाइट लेनी है। जो विटामिन में सबसे ज़्यादा रिच हो, स्पेशली ए और सी में। विटामिन सी आपको पता है क्योंकि विटामिन सी जो होता है वो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और इसके अलावा जो हमारी बॉडी को वो डिटॉक्स भी करता है। तो इन्फेक्शन की वजह से अगर बहुत सारे टॉक्सिन्स हमारे बॉडी में आ जाते हैं तो उसको डिटॉक्सीफाई भी करता है। तो ऑरेंजेस हो गए, कीवी हो गई, गुआवा हो गया, पपाया हो गया, कैरेट्स हो गया, बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जिनके लिंक्स हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आपको पता है जो कि विटामिन सी में रिच होते हैं, तो आप वो कोई भी जो फ्रूट या वेजिटेबल है उनका सेवन करें। दूसरा ये है कि आप नट्स नट्स मतलब जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनका सेवन करें, जैसे कि आलमंड्स, कैश्यूज, पिस्ता, जो भी आपको पसंद हो और जो आप ले सकते हैं तो उनका ज़रूर सेवन करें। ये जो सारे ड्राई फ्रूट्स होते हैं ये फाइटोन्यूट्रिएंट्स, एंटीऑक्सीडेंट्स में काफ़ी रिच होते हैं, जैसे अखरोट और ये हो गया। तो ये क्या करते हैं, हमारी बॉडी में इन्फेक्शन की वजह से जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ जाता है उसको कम करते हैं। तो ये इन चीज़ों का सेवन आप कर सकते हैं। तीसरा अगर हम बात करें तो जो आपका फ्लूइड इनटेक है, क्योंकि जो malaria ke symptoms है उसमें वॉमिटिंग है, डायरिया है, तो उसकी वजह से हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा जो है फ्लूइड जो है वो निकल जाता है और हमें डिहाइड्रेशन की शिकायत हो सकती है। तो इस वजह से आप fresh फ्रूट जूसेस लें, कोकोनट वाटर लें, नींबू पानी बना लें, शिकंजी बना लें, या फिर जो आपका इलेक्ट्रोलाइट्स होता है, जो ओ आर एस का घोल होता है उसको पीते रहें। एक बहुत ही अच्छी वंडर ड्रिंक है इसके लिए, वो है अजवाइन का पानी। तो अजवाइन का पानी एक्चुअली क्या करते हैं कि हमारी बॉडी में एक तो डाइजेशन को बहुत आसान कर देता है और किसी को अगर गैस या ब्लोटिंग की उस समय अगर समस्या है तो उसको भी काफ़ी हील करता है, तो इसका भी आप सेवन कर सकते हैं। और अगर हम बात करें कि और क्या खाया जा सकता है तो प्रोटीन रिच डाइट आपको लेनी है। एक्चुअली जब भी हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन होता है तो वो हमारी इम्यून सिस्टम को बहुत ही अफेक्ट करता है। अब हाई प्रोटीन जो डाइट होती है वो क्या करती है, जो जितने भी हमारे टिश्यू डैमेज हो जाते हैं अंदर इन्फेक्शन की वजह से उनको हील करती है, और जो हमारी इम्यून बॉडीज है, white blood cells and all, उनको भी काफ़ी हेल्प करती है सिंथेसाइज करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें मिलके जो इन्फेक्शन होता है पैरासाइट्स के द्वारा उसको फाइट करने में काफ़ी काम आती है। तो आप कोशिश करें कि एक हाई प्रोटीन जो डाइट है वो आप लें, जैसे मिल्क प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो आप फिश, एग ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप वेज में भी डेयरी प्रोडक्ट्स, दही, बटर मिल्क, ये सारी चीज़ें लेके अपना जो प्रोटीन का इंटेक है उसको बढ़ा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हमें क्या नहीं खाना है। तो आप ये ध्यान रखें कि इस वक्त आपको ऐसी कोई भी चीज़ नहीं खानी है जो कि आपकी बॉडी को बहुत मुश्किल हो डाइजेस्ट करने में, क्योंकि इन्फेक्शन के वक्त बॉडी ऑलरेडी वीक है, और डाइजेस्टिव सिस्टम भी वीक है। अगर आप ऐसी चीज़ें खाएंगे कि जो ईजिली डाइजेस्ट नहीं हो पा रही तो वो जो समस्या है उसको और भी बढ़ा देगा। तो आपको स्पाइसी, ऑयली या फ्राइड फूड नहीं खाना है, क्योंकि इसमें फ़ैट बहुत ज़्यादा होता है और वो बहुत ही देर लगती है उसको डाइजेस्ट करने में। इसके अलावा ग्रेन्स, होल ग्रेन्स हो गए, वो सारी चीज़ें नहीं खानी, चीज़ नहीं खाना है, मीट नहीं खाना है, ये रेड मीट जो होता है वो नहीं खाना है, ताकि कि ऐसी कोई चीज़ ना खाएं जो कि मुश्किल हो आपकी बॉडी को पचाने में। जंक फूड आपको नहीं खाना है। इसके अलावा चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स या कोई भी कोई भी ऐसे कैफीन बेवरेजेस नहीं लेने हैं, क्योंकि ये भी क्या करते हैं हमारी बॉडी में एसिड बढ़ा देते हैं और वो अगेन जो हमारा डाइजेस्टिव जो प्रोसीजर है उसको स्लो डाउन कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नहीं खानी है, केवल हेल्दी चीज़ें आपको इस वक्त खानी है। चलिए बात करते हैं कि आखिर हम इस malaria से बच कैसे सकते हैं, how can we prevent malaria. तो malaria से बचने का एक ही तरीका है कि आप अपने अवॉइड करें mosquito बाइट्स को। तो आप mosquito बाइट से बचने के लिए क्या कर सकते हैं कि आसपास का सराउंडिंग अपना क्लीन रखें कि वहाँ पे मच्छर ना पनप पाएँ, और अगर मच्छर हैं तो उनको हटाने के लिए क्या कर सकते हैं, अगर म्यूनसिपैलिटी से रिक्वेस्ट कर सकते हैं तो फॉगिंग का रिक्वेस्ट करिए, नहीं तो अपने घर पे लोकल लेवल पे आप क्या कर सकते हैं, mosquito रेपेलेंट्स का यूज़ करें, mosquito नेट्स का यूज़ करें। आजकल बहुत सारे mosquito रेपेलेंट्स जैसे good night, ऑल आउट, ये सारी चीज़ें हैं, इनको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखें और कोशिश करें कि जो मच्छरों के katne से आप बचें हर संभवतः जितना आप बच सकते हैं। तो यही एक तरीका है malaria से बचने का। तो आशा करते हैं व्यूअर्स आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ आगे फ्यूचर में। हम आगे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you so much for being with us.